हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का टेक्निकल जीनियस चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, जब दोस्तों आप मान लो पीएफ अकाउंट के अंदर आप नॉमिनी को ऐड करते हो, नॉमिनी ऐड करने के बाद आपका नॉमिनी सक्सेसफुली वहां पे ऐड हो जाता है, बट जब आप ई साइन करते हो दोस्तों तो आपके पास जो ऐसा प्रॉब्लम आता है, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आप स्क्रीन पे देखो, यहाँ पे ऐसा प्रॉब्लम आता है, ऐसा एरर दे देता है हमें कि सिग्नेचर मिसमैच। तो दोस्तों ये एरर हमें दे देता है बार बार जब आप ई साइन करते हो तो। तो दोस्तों वही मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, जब आप ई साइन करते हो और ये प्रॉब्लम अगर आपको आता है तो इस प्रॉब्लम का क्या सोल्यूशन है, क्या-क्या बातों को आपको ध्यान रखना पड़ेगा इस वीडियो के अंदर, वही मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों देखो हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन दोस्तों उससे पहले कहना चाहूंगा, अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो मैं आपके लिए लाता रहूँ। तो चलो दोस्तों वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि ये प्रॉब्लम आता क्यों है। दोस्तों देखो ये प्रॉब्लम जब भी आता है जब आप मान लो आपके पीएफ अकाउंट में आपका डिटेल्स कुछ और हो और आप जो है कुछ और डिटेल्स वहाँ पे फिलअप कर रहे हो, मतलब मान लो ई साइन जब आप करते हो तो वहाँ पे मान लो कुछ और डिटेल्स अगर वहाँ पे आप देते हो तो वहाँ पे जो दोस्तों ये प्रॉब्लम आ सकता है कि सिग्नेचर मिसमैच का, जिसमें दोस्तों डेट ऑफ बर्थ बताएगा, नेम बताएगा कि ये प्रॉब्लम इसके अंदर आ सकता है, ठीक है। तो दोस्तों इसका क्या सोल्यूशन है, क्या क्या आपको ध्यान रखना है, आपको अपने पीएफ अकाउंट के अंदर क्या क्या सेटिंग करना है और क्या आपको चेक करना है कि इसके अंदर कुछ गलत तो नहीं है, वो सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों देखो एक चीज आप ध्यान रखना, जब आप नॉमिनी ऐड करते हो तो नॉमिनी ऐड करने से पहले मैं आपको बताता हूँ, नॉमिनी ऐड करने से पहले आपको क्या क्या ध्यान रखना है। ये देखो मैं आपको लैपटॉप के स्क्रीन पर लेकर चल रहा हूँ, यहाँ पे चलते हैं और मैं आपको बताता हूँ क्या क्या आपको ध्यान रखना है और क्या क्या आपको चेक करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखो ये प्रॉब्लम आ रहा है सिग्नेचर details mismatch डाटा। अगर यही प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको पीएफ का प्रोफाइल आपको यहाँ पर लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर राइट साइड में आपको मेंबर प्रोफाइल में आपको देखना है कि आपका यूएनएन नंबर, नेम और डेट ऑफ बर्थ और आपका जनरल, ये सब कुछ आपके आधार कार्ड से मैच करता है कि नहीं, ठीक है। अगर ये सब ठीक है तो आपको प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करना है। यहाँ पे आधार कार्ड देख लेना आपका वेरीफाइड है कि नहीं, पैन कार्ड आपको चेक कर लेना है, बैंक अकाउंट नंबर आपको वेरीफाई कर लेना है, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, ये सब आपको वेरीफाई कर लेना है और मोर के इन्फॉर्मेशन में जाके सब कुछ आपको चेक कर लेना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको चेक करना है, व्यू वाले ऑप्शन में आपको जाना है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे व्यू के अंदर आपको जाना है, इसके अंदर दोस्तों प्रोफाइल का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों आपको चेक कर लेना है कि आपका प्रोफाइल फोटो यहाँ पे लगा है कि नहीं। अगर आपका प्रोफाइल फोटो यहाँ पे नहीं लगा होगा तो दोस्तों यहाँ पे देखो अपलोड फोटो का ऑप्शन मिलेगा आपको, इस पर क्लिक करके आप इसको अपलोड यहाँ पे कर लेना प्रोफाइल, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर डिटेल चेक कर लेना, नाम, date of birth, general, father name, relation और ये सब कुछ आप यहाँ पे चेक कर लेना, स्पेलिंग बिल्कुल चेक कर लेना, आपका आधार कार्ड से मिला लेना सब कुछ आपका सही है कि नहीं। और मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों आपको परमानेंट एड्रेस और करंट एड्रेस, ये दोनों आपको चेक कर लेना कि सब कुछ सही है कि नहीं है, ठीक है। अगर ये सब कुछ अगर आपका सही है तो दोस्तों नेक्स्ट स्टेप की ओर बढ़ते हैं। अब जाते हैं दोस्तों मैनेज वाले ऑप्शन में। मैनेज वाले ऑप्शन में जैसे आप जाओगे यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन मिलेगा आपको बेसिक डिटेल्स का।
तो दोस्तों आपको बेसिक डिटेल्स में आपको जाना है। अगर आपके आधार कार्ड पर डिटेल मिसमैच है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर देखो राइट साइड में आपको एक ऑप्शन मिलेगा चेंज रिक्वेस्ट का। इस पर आपको सही डिटेल्स यहाँ पर आपको डाल देना है, आधार कार्ड से देख के नाम, डेट ऑफ बर्थ, ये सब आपको डाल देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको चेक बॉक्स पर आपको क्लिक करना है और अपडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आपको इसको अपडेट कर लेना है, ठीक है। अगर आपका ये सब कुछ सही है तो आपको यहाँ से छोड़ के आपको नेक्स्ट स्टेप क्या आपको फॉलो करना है। फिर से आपको मैनेज में जाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर कॉन्टैक्ट डिटेल, यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट डिटेल मिलेगा, इसके अंदर आपको चले जाना है। यहाँ पे देखना है आपको इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे है, यहाँ पे आपको ये चेक करना है कि आपका मोबाइल नंबर और आपका ईमेल आईडी ये दोनों वेरीफाई है कि नहीं है। अगर दोस्तों वेरीफाई नहीं होगा तो आपके मोबाइल के आगे आपको वेरीफाई करने के लिए एक ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करके दोस्तों आप यहाँ पे वेरीफाई कर लेना। यहाँ पे चेंज वाले ऑप्शन पर क्लिक करके मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल के एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ पे आप डाल के यहाँ से आप जो है मोबाइल नंबर जो है इसको वेरीफाई कर लेना। उसी तरीके से दोस्तों आप ईमेल आईडी को भी वेरीफाई कर सकते हो। ईमेल आईडी के बगल में आपको वेरीफाई करने के लिए ऑप्शन मिलेगा अगर आपके वेरीफाई नहीं होगा। और उसके बाद चेंज वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पे जो ईमेल आईडी है वहाँ पे डाल के और यहाँ पे गेट ऑथेंटिकेशन पिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इसको भी आप वेरीफाई कर सकती हो। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट स्टेप बढ़ते हैं आगे केवाईसी। दोस्तों केवाईसी में भी आपको चेक करना है कि आपका यहाँ पे डिटेल केवाईसी हुआ पड़ा है कि नहीं। यहाँ पे आपको चेक करना है आपका पैन कार्ड, आधार कार्ड और बैंक की पासबुक, इन सब का केवाईसी है कि नहीं है, ठीक है, वेरीफाई है कि नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरा स्टेटस यहाँ पे तीनों चीज़ अप्रूव दिखा रहा है यहाँ पे। उसके बाद दोस्तों ये भी हमारा सब कुछ सही है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको जाना है e-nomination में, जहाँ पे आप e-nomination करते हो। अगर आपका सब कुछ सही होगा यहाँ पे तो आपका इजीली e-nomination हो जाएगा, आपका ई साइन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे आके आपको क्या करना है, यहाँ पे नॉमिनी को आपको यहाँ पे ऐड कर लेना है, ठीक है। तो आपका इजीली नॉमिनी जो है यहाँ पे ऐड हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ से बैक होम पेज पे आते हैं। उसके बाद अगर आपका सब कुछ सही है, आपका सब कुछ वेरीफाई है, तो आपको क्या करना है, देखो ये जो प्रॉब्लम आ रहा है आपका सिग्नेचर details mismatch डाटा का, ये प्रॉब्लम नहीं आएगा और आपका नॉमिनी जो है सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आप ई साइन कर सकते हो सब कुछ वेरीफाई करके। अगर कुछ भी चीज़, अगर आपको कुछ भी गलती लगता है आपके आधार कार्ड में मिसमैच है तो आपको वेरीफाई सब कुछ कर लेना है और यहाँ पे चेंज कर लेना है। और दोस्तों अगर आपका फिर भी ई साइन नहीं हो पाता तो दोस्तों आप मुझे कमेंट में जरूर बताना, इंस्टाग्राम पे फॉलो करके मुझे वहाँ पे मैसेज करना, मैं आपके प्रॉब्लम का सोल्यूशन कर दूंगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो मैं आपके लिए लाता रहूँ। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नए कंटेंट के साथ।